Assalamu alaikum, कैसे हैं, आप सब ठीक हैं? आज मैं आपके पास grammar का जो work लेकर आई हूँ, English का, वो है pair of words आपने देखा होगा कुछ words ऐसे होते हैं, जिनके sound एक जैसे होते हैं, बट उनके meanings अलग हो जाते हैं जैसे के affect, the incident did not affect his health, ठीक है, असर अंदास होना effect, I did not have any effect on him, इसी तरह advice, अल्टर, अल्टर, altogether, angel, angle, spelling देखें, एक जैसे हैं, थोड़े से मुफिलिफ हैं, इनके आगे sentence भी दिये में हैं, not done कर लेंगे, तोपी कुछ words दिये में हैं हमें, break, call, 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 clothes, sell, sell, यह सारे pair of words हैं, और साथ इनके sentence भी दिये में हैं, आप इनको note down कर लें, काफी important है, SLO base पर जो papers आजकल बन रही हैं, उसमें यह चीजें आ जाती हैं, यह next दिये में हैं, कुछ इसको भी note down करें, यह देखें, यह भी pair of words हैं, उमीद करती हूं, आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लाइक और शेयर करना न भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ओके, अल्ला हफिज,